नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और आप सभी का मेरे चैनल online Padho Sikho में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमेशा हम कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। तो आज का जो मेरा टॉपिक है कि rar, rar file और zip file में अंतर क्या है और इसके क्या फ़ायदे हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट कि rar file या zip file हम कैसे बनाएंगे। जिप फोल्डर या rar फोल्डर बनाने के लिए आप क्या करेंगे, कैसे बनाएंगे और इसका फ़ायदा क्या है। सबसे पहला जो आपका फ़ायदा है कि जब भी आप जिप फोल्डर या rar फोल्डर देखते हैं, बनाते हैं, तो वो कंप्रेस हो जाता है, यानी फाइल का साइज जो है वो छोटा हो जाता है। और इसको पहचानने का तरीका मैं बता देता हूं कि ये देखिए कि आपका rar लास्ट में फाइल जो आपका फाइल या फोल्डर जो बना हुआ है, जिसका rar या जिप फोल्डर बना हुआ है, उस फोल्डर या फाइल के लास्ट में देखिएगा डॉट आर ए आर या डॉट जेड आई पी लिखा हुआ है अगर, तो आप समझ जाइएगा कि ये zip file है या rar file है। तो ये तो पहली चीज़ कि कंप्रेस कर देता है, यानी फाइल को छोटा कर देता है, साइज को कम कर देता है। दूसरा इसका सबसे बड़ा फायदा है कि आप जब भी देखते हैं कि internet से कोई भी फोल्डर या कोई भी चीज़ सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम डाउनलोड करते हैं तो मैक्सिमम देखते हैं कि आपको rar file या zip file में ही जो है आपको ये डाउनलोड होता है। इसका रीज़न क्या है? सबसे बड़ा रीज़न दोस्तों ये है कि ये फाइल बहुत ही आसानी से और जल्दी हमारा डाउनलोड हो जाता है या अपलोड हो जाता है। दूसरा चीज़ कि इस जिप फोल्डर या rar फोल्डर को इनक्रिप्ट करना, यानी कि फाइल या फोल्डर हमारा ख़राब होने का डर कम हो जाता है। आपने देखा होगा कि जब भी आप मेल करते हैं, बहुत सारा फाइल होता है या फोल्डर होता है, आप उसको भेजते हैं तो उसमें ज़्यादा समय लगता है। आप उसको क्या कीजिए, एक rar file या zip file बना करके उसमें तब उसको मेल कीजिए, बहुत ही जल्दी आपका अपलोड हो जाएगा और मेल हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों इसको बनाने का तरीका सबसे आसान है। दोस्तों जो फोल्डर फाइल को आपको कंप्रेस करना है, यानी rar या zip file बनाना है, उसको पे आपको राइट क्लिक करना है। मैं जल्दी से एक फोल्डर बना लेता हूँ। ये रहा आपका फोल्डर बन गया। आपको इस फोल्डर पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिएगा ऐड टू आर्काइव मिलेगा। यदि आपके सिस्टम में जिप या rar का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है तो ये आर्काइव मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो उसमें आपको क्या करना है, सेंड पे जा करके और यहाँ पे कंप्रेस जिप फोल्डर कर, कर लीजिएगा तो आपका जो है फोल्डर कंप्रेस हो जाएगा, यानी जिप फोल्डर बन जाएगा। लेकिन यदि आपके पास rar file का सॉफ्टवेयर है डाला हुआ तो आप इस पे ऐसे क्लिक कीजिएगा। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए पूछेगा कि आपको rar file बनाना है या फिर जिप बनाना है। आपको दोस्तों जो बनाना है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए हमको rar बनाना है तो यहाँ पे ऐसे सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आइएगा और अगर इस फोल्डर को या इस कंप्रेसर फाइल पे अगर पासवर्ड आपको लगाने की ज़रूरत है, यदि आपको पासवर्ड लगाने की ज़रूरत है तो यहाँ पे सेट पासवर्ड में जा कर के यहाँ पे पासवर्ड डाल लीजिएगा। पासवर्ड डालने के बाद ओके कर लीजिएगा तो आपका जो है इस पे पासवर्ड लग जाएगा। यदि आप चाहते हैं कि विदाउट पासवर्ड हम बनाएं तो विदाउट पासवर्ड के लिए यहाँ पे ओके करना होगा। एक चीज़ और ध्यान रखें कि आपको पासवर्ड लगाने के लिए ओरिजिनल rar का सॉफ्टवेयर होना चाहिए इंस्टॉल। अगर आपका ओरिजिनल rar का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं है तो ये पासवर्ड नहीं लगेगा। तो आप rar पे क्लिक करके ओके कर दीजिएगा। जैसे ओके कीजिएगा आपके सामने देखिए ये फाइल यहाँ हम रख के दिखाता हूँ, यही न्यू फोल्डर से इसका जो है ये कंप्रेस फाइल हो गया। तो इस तरह से आप जो है इस फोल्डर को rar file या zip file में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों यदि इसको खोलना है तो इस पर डबल क्लिक करके इसको हम यहाँ से आसानी से खोल सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि इसके हम फिर से दोबारा से उसी नॉर्मल फाइल, फाइल फोल्डर में कन्वर्ट कर दें तो इसके लिए आपको करना है इस पर राइट क्लिक और करना है एक्सट्रैक्ट here. जैसे ही extract here click करेंगे तो आपके सामने देखिए ये फिर से हमारा ये बन करके रेडी हो जाएगा, जैसा था वैसा ही। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके ज़रूर काम आएंगे। तो इसी तरह वीडियो देख करके मुझे ढेर सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thanks for watching.